एक इंसान कितनी सफलता से कोई काम कर सकता है, ये मूल रूप से इस पर निर्भर करता है कि आपका शरीर किस हद तक आपसे निर्देश लेता है, आपके विचार और भावना किस हद तक आपका सहयोग करते हैं, आप किस हद तक अपनी सभी ऊर्जाओं को एक दिशा में केंद्रित कर सकते हैं और आप किस हद तक परिस्थितियों को अपने लिए मददगार बना सकते हैं। लेकिन ये सब कुछ होने से पहले आपकी दृष्टि कितनी स्पष्ट है, ये सबसे महत्वपूर्ण है। अगर आप स्पष्ट रूप से नहीं देख पा रहे, पर आपने गलत दिशा में जबरदस्त काम किया, तो बहुत सफलता के साथ हम फेल हो जाएँगे। तो हमेशा सबसे पहली चीज होती है अपने बोध में एक स्तर की स्पष्टता विकसित करना। यानी अगर आप यहाँ बैठे तो आप साफ-साफ जानते हैं कि आपके आसपास कैसी परिस्थिति है।
All yogic processes are essentially about enhancing your perception.
सभी यौगिक प्रक्रियाएँ मूल रूप से आपके बोध को बढ़ाने से जुड़ी हैं, क्योंकि आपके बोध की गहराई ही जीवन के हर पहलू में स्पष्टता लाती है। अगर मैं अपनी आँखें बंद करके यहाँ बैठूं, अगर कोई इस हॉल के अंदर आता है, मैं आपको बता दूँगा किस तरह का आदमी इस हॉल के अंदर आया है। अगर आप अपने ऑफिस में इस तरह से बैठ सकें कि अगर आपके ऑफिस में कोई आता है, अगर आप बिना कुछ कहे ये जान सकें कि इस इंसान से क्या उम्मीद करनी है, तो ये बढ़िया होगा, है ना? बहुत सारी बेकार की बातें कम हो जाएँगी। थोड़ा बहुत काम करने की जरूरत है सिस्टम को सतर्कता के एक स्तर पर रखने के लिए। अगर आप कुछ चीजों का ध्यान रखें, सही खाना, सही बैठना, सांस ठीक से लेना, चीजें ठीक से करना, शरीर को सही मुद्रा में रखना, अगर आप इन चीजों को जागरूक होकर एक या दो महीने तक करेंगे तो आप देखेंगे कि शरीर की सतर्कता ऐसी हो जाएगी कि अगर आपके सामने कुछ आता है तो आप उसे आसानी से महसूस कर सकते हैं। चाहे वो बिजनेस हो, पर्सनल लाइफ हो या सिर्फ जीवन हो, हर चीज बेहतर हो जाएगी अगर आपके बोध में पर्याप्त पैनापन है।